ओके, हेलो चैटर्स, माई नेम इस रोइट एंड यो और वाचिंग रस्टल चैटर्ट तो कैसे इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं नेक्स्ट में नाइट रॉक के बारे में जिस होने हैं बस अब कुछी घंटे बाकी हैं और इस वीडियो में बास आपके लिए कु कि हमें बहुत बड़ा सर्प्राइस देखने को मिल सकता है और वो होगा एक टैग टीम मैच में जो में देखने को मिलेगा फिन बैलर और और उनके मिस्ट्री पार्टनर वर्सिस बाबी लेशने लियो रश के बीच और यहां पर रूमर्स काफी जाद आ रहे कि हमें कोई र देखने को मिलेगा रन्डा रौसी बर्सिस देना ब्रुक के बीच यसी कि लास्ज वीघ्रॉकर वोगर्य अफिसोड में भिइस को मैंच की डिमांट करें तो वह इंगने अंहीं और यहां पर कुछ फिजेट कर सकते हैं 300 के बात कर जोंकिनी ईक और बड़ी 35 में होने वाला final match तो वहाँ पर Raw के एपिसोड में हमें वो अपना opponent reveal करते वे दिखाया दे सकते हैं और हो सकता है वो कोई एक बड़ा opponent हो आप लोग जानते हैं काफे सारे नाम सामने आ रहे हैं हमें वहाँ पर उस superstar का return देखने को मिल सकता है वो WrestleMania 35 में अगली थिंग की बात करें जूग की जुड़ी है एक बहुत ही बड़ी storyline से एक बहुत ही बड़ी feud से जूगे में Raw पर देखनी को मिल रही है और last week Raw के एपिसोड में रेसल में 35 के लिए match भी confirm हुआ था ट्रिपल H वर्सिस बड़ी स्टा की बीच तो इस तरह से हमें नेक्स रॉक के एपिसोड में यह दोनों सूपरस्टार अपनी इस फ्यूट को continue करते विए दिखाये दे सकते हैं और हो सकता है क्या पता में ट्रिपल H बड़ी स्टा के बीच ब्रॉल भी देखनी को मिल जाए अगली तिंग की बात करें जो कि कंफ़म है और यह होने वाला बहुत दिनों के बाद बहुत पायम के बाद क्योंकि यहां आप फैनल देखनी को मिलेंगे दबीस्ट ब्रॉक लेस्नर ब्रॉक्लेसिंग के साथ obviously मैं यहाँ पर पॉल हमिन भी देखने को मिलने वाले और यहाँ पर अपना प्रोमो कट करेंगी या फिर हो सकता है प्रोमो कट करने से जादे भी हमें कुछ देखने को मिल जाया क्योंकि Seth Rollins पे एकली रॉक है एपिसोड में होंगे और Seth Rollins का मैच होने वाला Drew McIntyre के साथ में तो इस तरह से हो सकता है यह दोने चीज़ आपस में कनेक्टेड हो और Seth Rollins से Drew McIntyre का मैच के होने वाला वो भी आप लोग जानते क्योंकि लास्ट वीग जो रॉक है एपिसोड में Drew McIntyre ने अटाइक कर दिया था Roman Reigns के ओपर और मेनी मैच में उन्होंने हरा दे था Dean Amoros को तो इस तरह से हम लोग कह सकते है Dean Amoros, Roman Reigns और Seth Rollins के स्टोरान कहने के यह आपस में कनेक्टेड है अभी Roman Reigns की बात करें तो क्या हो नेक्स शॉक के एपिसोड में अपिर होंगे यह बात कन्फर्म नहीं है लेकिन अगर Roman Reigns आते हैं लिए एपिसोड में तो या तो हमें Drew McIntyre के साथ इंवाल्फ होते वे दिखाया दे सकते है और पर यह भी हो सकता है वो हमें Brock Lesnar के साथ भी देखने को मिल जाएं क्योंकि Brock Lesnar और Seth Rollins के आपस में फ्यूड है और हो सकता है Seth Rollins के हल्प करने के लिए हमें Roman Reigns इस चीज में इंवाल्फ होते वे दिखाया दे सकते हैं और क्योंकि Roman Reigns का बतला Brock Lesnar से भी होगा क्योंकि उनकी पास उनकी Universal Championship है जो टैटल उनने कभी हारा नहीं तो ऐसमें हो सकता है नेक्स रॉक के एपिसोड में Roman Reigns एं Brock Lesnar भी आप आसमें फिसिकल एक्षिन में देखनी को मिल जाएं लेकिन ये सभी चीज तब पॉसिबल होंगी जो में आगली रॉक के एपिसोड में देखनी को मिलेंगे Roman Reigns अब ये तो डेवल लोगली के उपर ही डिपेंड करता है कि क्या नेक्स रॉक के एपिसोड में आते है Roman Reigns लेकर फिर भी को मिलाकर जो अगली रॉक का एपिसोड है आपर काफे सारे हमारे कोश्चेंस जो हमारे दिमायम की डाउट सेलने वो शायद क्लियर होते वे दिखाई दे सकते हैं तो आई होप आपको ये वाली वीडिया अच्छे लगी होगी तो लाइक की बना तो कहीं मच जाना कमेंट करके आप मुझे अपने थॉट्स बताने के आप लोग अगली रॉक एपिसोड के लिए कितना ज़दा एक्साइटेड है साथने साथ आप लोग कर सकते चैनल को सब्सक्राइब और नोटिफिकेशन बैल को आन ताकि आपको मारे चैनल पर इसी तरह से डिपलेबली की लेटेस्ट अबडेट्स डेली जानने को मिलती रहें सुस्यू गाइस इन माइ नेक्स्ट वीडियो